नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं knowledge gate प्लेटफॉर्म पे। इस वीडियो में बात कर रहे हैं, इस प्लेलिस्ट में बात कर रहे हैं Software Engineering की, अलग-अलग तरह की टेस्टिंग डिस्कस कर रहे हैं। आज बात करेंगे Stress Testing के बारे में। ये भी इंपॉर्टेंट टर्म है, आपने सुना होगा, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉम्पिटेटिव पेपर्स में इस पर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो क्या कहानी, क्या अप्रोच है, बहुत जल्दी समझाता हूँ। देखिए, कोई भी सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर जब हम बनाते हैं, कोई भी कंपनी बनाती है, तो देर आर सर्टेन गाइडलाइंस जो आप फॉलो करते हो। अभी मारुति एक कार बनाती है, officially it's a four seater car, चार लोगों के बैठ के चलने के लिए बनी हुई है, लेकिन अपन तो वैसे भी इंडियंस है, है ना, तो किसी भी चीज को हम स्ट्रेस टेस्ट करते हैं। चार लोग के लिए बोला था, पांच बैठना तो नॉर्मल है, छह सात बैठा है, उससे ज्यादा बैठा है तो कुछ महान काम किया है। लोकली आप देखेंगे थ्री व्हीलर शेयर्ड ऑटो चलते हैं, वो तो भाई नेक्स्ट लेवल खेल रहे होते हैं। तो officially maybe it's a two seater, three seater, four seater auto, but उसमें बारह लोग पंद्रह लोग बैठे होते हैं। बच्चे हमारे बचपन में you know rickshaw में जाते थे स्कूल, ऑफिशियली दो बच्चे बैठ सकते हैं, उसमें दो दो ऐसे चार पाँच छः सात आठ, पता नहीं वो कितने बच्चे बैठाते थे। तो अब कंपनी को ये पता है whether it is the software और हार्डवेयर। कोई लिफ्ट का एग्जांपल आप ले लीजिए, उसमें लिखा था चार लोगों के लिए बनी है, उसमें छह सात आठ जा रहे हैं, जब तक लिफ्ट ही मना नहीं कर देती ओवरलोड में चलूंगी नहीं, तब तक कुछ लोग बाहर नहीं आते। तो अगेन कंपनी को ये पता है कि अगर चार लोगों के लिए बनी है ना भाई कोई चीज, तो उसको पांच छह सात इस्तेमाल करेंगे। अगर कोई सॉफ्टवेयर हमने हंड्रेड यूजर्स के लिए बनाया, पैरेलली let me से हंड्रेड लोग उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, तो क्या वन हंड्रेड वन पे वो क्रैश हो जाना चाहिए? नहीं, ये एक नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग है कि ओवरलोड होगा ही होगा। तो वो सिनेरियोज जब कोई सॉफ्टवेयर, हम या तो सॉफ्टवेयर की बात करें, इन जनरल हार्डवेयर भी ओवरलोड होता है, उस केस में वो कैसा बिहेव करेगा, वो कौन सा पॉइंट है जहां पर सिस्टम फ्रैक्चर होगा, फेलियर होगा, उसको टेस्ट करना, इसको कहते हैं stress testing, which is a very simple approach. So stress testing is also known as endurance testing, एक ही बात है। A testing evaluates system performance when it is stressed for a short period of time. जो उसकी लिमिटेशन है उससे बाहर जाके मैं उसको टेस्ट करता हूं, तब उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, that is stress test. Stress test are a black box test obviously. अब मैं जब उसका फाइनल परफॉर्मेंस चेक कर रहा हूं तो मुझे उसकी internal functionality, mechanism, parameter passing, module, coupling, cohesion, वो सब नहीं देखना, मैं तो इनपुट पे आउटपुट देखने वाला हूँ, which is designed to impose a range of abnormal, even illegal input condition so as to te- test the, the capability of the software. अगर मैं इनवैलिड, इलीगल इनपुट देता हूं, उस तरह की सिचुएशंस में, उस तरह के सिनेरियोज में सिस्टम कैसे परफॉर्म करेगा, कैसे बिहेव करेगा, कैसे काम करेगा, ये पूरी कहानी है स्ट्रेस टेस्ट करने की, है ना। मैंने दिल्ली मेट्रो में एक मशीन देखी थी एक बार, कि भाई अब आपने देखी होगी ऐसे अलग अलग तरह की मशीन से कि दस रुपया बीस रुपये का नोट डालो, चेंज बाहर आ रहा है, या टिकट्स वेंडिंग मशीन है, टिकट्स बाहर आ रहे हैं, लोग पेड़ के पत्ते डाल रहे हैं, सोचिए अब कुछ भी कर रहे हैं। लेकिन क्या ये जरूरी? फिर मैंने सोचा जिसने मशीन डिजाइन किया होगा, भारत ने आज तक जितनी भी करेंसी आउट की है वो दस के नोट चार पांच दस तरह के आपको मिल जाएंगे, अलग अलग टाइम पे अलग अलग नोट है। अब किसी का कोई पुरानी करेंसी है तो वो भी चलना चाहिए ना, बट उसके बाद भी कोई इलीगल इनपुट दे, कोई कागज देगा, कोई उसमें कोई you know पन्नी घुसा रहा है, कोई उसमें कुछ और कर रहा है, तो वो उस सिचुएशन में मशीन को कैसे बिहेव करना है, कैसे रिस्पॉन्ड करना है, कैसे अपने आप को बचाए रखना है, वो सारे भी स्ट्रेस टेस्ट के अंदर आएंगे। तो रेंज से बाहर या बिल्कुल इनवैलिड इनपुट पे सिस्टम कैसे बिहेव करता है वो टेस्ट करना भी जरूरी है, that is known as stress test. तो मेरे ख्याल से अगेन इसकी भी जो भावनाएं हैं, जो इमोशन है, जो आइडिया, वो आपको क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसी तरह चैनल के ऊपर कुछ ना कुछ रोज नया सीखते रहिए। Thank you so much. भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।